Hello everyone, how are you all? I'm Pratibha Singh and I welcome to all of you to our SSC Adda247. हाँ जी, तो आज जो है हम एक काफी जो महत्वपूर्ण टॉपिक है जिसमें बहुत सारे बच्चों के क्वेश्चन भी आए थे कि मैम ये जो स्टेनोग्राफी है वो हमारा क्या होता है, उसका टेस्ट क्या होता है, है ना, और इसमें आपका शॉर्ट हैंड बेसिकली ये होता क्या है। क्योंकि आपके स्टेनोग्राफी में अगर आप कितनी भी पढ़ाई कर लोगे तो यहाँ पर इस एग्जाम को क्वालिफाई नहीं कर सकते हो अगर आपको शॉर्ट हैंड नहीं आता है। ये होता क्या है ये हम जानेंगे यहाँ पर। ओके, तो शॉर्ट हैंड आपका स्टेनोग्राफी, स्टेनोग्राफी जो है देखो ग्राफी वर्ड, इसको ध्यान से देखो, ग्राफ यानी कि लिखना, ये एक आपका एक क्या है, एक टाइप की एक लैंग्वेज है, जैसे कि इंग्लिश है, हिंदी है, ये भी एक लैंग्वेज है जिसको कोड लैंग्वेज भी कहते हैं और इसको हम शॉर्ट हैंड कहते हैं। जैसे कि मान लीजिए मैं अभी बोल रही हूँ, है ना, और आपको ये फटाफट फटाफट नोट करना है, कोई न्यूज़ रिपोर्टर है उसको नोट करना है कि यहाँ पे इंटरव्यू के टाइम पे वो गया है और वहां पे इंटरव्यू लेके आया है। पहले के टाइम पे तो बहुत ज्यादा प्रचलन में होता था, अब तो हम क्या करते हैं टेप रिकॉर्डर लेके चले गए, मोबाइल से वीडियो बना लिया। पहले वो पूरा चीजें लिखता था, आपको अगर मान लीजिए बोल रहा है तो इतनी सारी चीजें हम कैसे लिख सकते हैं। तो शॉर्ट हैंड हमारी जो थी वो काम आती थी, शॉर्ट हैंड जो थी वो ईजाद हुई और यहाँ पर सबसे पहले जो था भारतीयों ने ही शॉर्ट हैंड को ईजाद किया, उसके बाद में इंग्लिश में भी इसकी एक लैंग्वेज आई, है ना। तो ये जो है स्टेनोग्राफी, ये हमारी एक लैंग्वेज होती है, कोड लैंग्वेज कहते हैं, और ये हमारा शॉर्ट हैंड भी होता है, इस तरह का आपका होता है। तो अगर मैं यहाँ पे बात करूं तो मिनिमम आपकी ये जो राइटिंग होती है आपको इससे इसमें सिक्स टू एट मंथ्स लग जाता है। आपका अच्छा खासा टाइम जो होता है ये शॉर्ट हैंड सीखने में जाता है। ऐसा नहीं है कि आप यहाँ पे पंद्रह दिन में इसकी प्रिपरेशन जो है वो कर लोगे और आपका शॉर्ट हैंड जो है वो आपका हो जाएगा। नहीं गाइस, ये आपका पंद्रह बीस दिन का प्लान नहीं है, ये यहाँ पर आपका छह से आठ महीने मिनिमम लगेगा। शॉर्ट हैंड वगैरह हमारा स्टेनोग्राफी में देखो मैथ जो है नहीं आता है, लेकिन शॉर्ट हैंड में बहुत अच्छा टाइम जो है जाता है। मैथ्स जिनको नहीं आती है उन बच्चों के लिए बहुत ही अच्छा पेपर है कि गणित तो हमारी इसमें है ही नहीं, लेकिन शॉर्ट हैंड आपको सीखना पड़ता है और इस पेपर में हमें जो है अपनी इंग्लिश बहुत अच्छी करनी पड़ती है। ओके, इंग्लिश अच्छी करनी पड़ती है। तो जब आप ये शॉर्ट हैंड सीख लेते हो ना तो एक चीज जो है वो आपकी, हाँ, can expect a good future at steno nuclear. बिल्कुल, अगर आपने ये कोर्स कर लिया तो गवर्नमेंट जॉब आपकी पक्की, आप इस पे पक्के हो जाओ, क्योंकि ये पता है ये क्या है ना, ये हस्तलिपि जो हमारी है, ये आपकी जो मैन्युस्क्रिप्ट, सॉरी मैंने बोल दिया, ये आपकी जो डिफरेंट लैंग्वेज है ना, बहुत सारे लोगों को बहुत सारी चीजें आती हैं, लेकिन स्टेनोग्राफी जो है ना वो कम लोगों को आती है। तो आप अच्छा गाइडेंस दे सकते हो, आप अच्छा यहाँ पे ट्रेनिंग भी दे सकते हो शॉर्ट हैंड की, और अपनी तो आप अच्छी करके देखो। अगर आपको ईजी लाइफ चाहिए तो अपनी जो ये जो शॉर्ट हैंड राइटिंग जो है, शॉर्ट हैंड, ये थोड़ा सा इसे अच्छा करो। छह से आठ महीने थोड़ी सी आपको मेहनत करनी है, इतनी ज्यादा टफ भी नहीं है, लेकिन हाँ मैं इसको बहुत ज्यादा इजी भी नहीं बोलूंगी कि आपका यहाँ पे इजी केक है और आपने बहुत जल्दी इसको कर लिया। ऑनलाइन कोर्स सर्च करना पड़ेगा आपको। शॉर्ट हैंड का कोर्स कोर्स जो है उसका मैं नहीं बता सकती, लेकिन हाँ आपको बाकी की सारी क्लासेस जो है अड्डा 24/7 में आपको मिल जाएंगी। SSC Stenographer बनने के लिए अभ्यर्थी को इंग्लिश और हिंदी दोनों भाषाओं में शॉर्ट हैंड आना चाहिए। इसके लिए अभ्यर्थी की इंग्लिश स्पीड होनी चाहिए कि वह कम से कम एक मिनट में 80 वर्ड लिख सके। ओके, 80 वर्ड। एंड आपका हिंदी शॉर्ट हैंड स्पीड के मुताबिक भी अभ्यर्थी को कम से कम हिंदी 80 वर्ड पर मिनट की हमें जो है स्पीड चाहिए। मतलब फटाफट फटाफट कोई बोलता जा रहा है 80 वर्ड एक मिनट में, तो वो आप उसको जो है ना बस ये ये ऐसे ऐसे करके यहाँ पे जो है वो लिखते जाओ। ये शॉर्ट हैंड नहीं है गाइस, ये बस मैंने ऐसे करके पेन चला दिया है, ठीक है। तो यहाँ पे शॉर्ट हैंड हमें सीखनी पड़ती है, मैंने नहीं सीखी है। प्रैक्टिस होनी चाहिए बहुत अच्छी। हाँ जी अभिनव, है ना, प्रैक्टिस होनी चाहिए। अब यहाँ पे देखो होता कैसे है, जब आपका एसएससी के आप यहाँ पे एग्जाम को देने के लिए जाते हो तो सबसे पहले तो आपके 25-25 के बनते हैं, यहाँ पर ग्रुप बनते हैं, है ना। 25-25 बच्चों के डिपेंड करता है सेंटर पे भी, लेकिन आपके ग्रुप्स जो है वो बना दिए जाते हैं। अब उसमें क्या होता है, आपको एक पेज दे दिए दे देंगे, है ना। आपने शॉर्ट हैंड करी है, चलिए बहुत अच्छा अभिनव अटल, फिर तो आपको इसका एग्जाम भी आपने दिया होगा। डिक्टेशन जो होती है वो होती है, यानी कि डिक्टेशन में क्या होता है, डिक्टेशन में जैसे कि मान लीजिए मैं अभी बोल रही हूँ और आपको जितना भी मैं बोल रही हूँ ये वर्ड बाय वर्ड आपको क्या करना है, ये वर्ड टू वर्ड आपको लिखना है, है ना। मराठी नहीं, हिंदी इंग्लिश में होगा मयूर, क्योंकि मान लीजिए जो भी आपके ऑर्गेनाइजेशन में होगा बैठा होगा बच्चे, वो हिंदी में या इंग्लिश में बोल रहा होगा ना, तो दोनों इसीलिए होता है क्योंकि मान लीजिए मराठी में बोल रहा है, आपने इंग्लिश में फटाफट से उसको लिख दिया, है ना, ये हो जाता है। अब जैसे कि मान लीजिए है आपका का है तो आप का ही लिखोगे ना, कू नहीं लिखोगे, है ना। ये छोटे छोटे सी चीजें जो है वहां पे आपकी चेक करी जाती हैं। इसमें आपका होता है सेंटर पे जो लोग होते हैं ना वो थोड़ा सा आपको एक ट्रायल दे देते हैं। ट्रायल डिक्टेशन क्या है, मान लीजिए मैं बोल रही हूँ और आपका इंटरनेट जो है ना, मान लीजिए मैं ही आपका टेस्ट ले रही हूँ, वैसे ये तो वीडियो हो गया, ऑडियो सुनाई देता है, वहां पे आप बैठे हो और आपको ऑडियो सुनाई नहीं दे रहा है, कुछ दिक्कत आ गई है स्पीकर में, तो ट्रायल डिक्टेशन जो होता है वो आपका दो मिनट का होता है। हम्म।
अच्छा, अभी स्पीड पे नहीं हूँ प्रशांत, चलिए बहुत अच्छा अगर आप लोग ये सब चीजें सीख रहे हो, एकदम अलग चीजें हैं जिसमें बहुत ज्यादा बच्चे ट्राई नहीं करते हैं। जैसे कि, अ, सीपीओ का एग्जाम की मैंने स्पेशलिटी बताई थी ना भाई, बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं उनको लगता है कि नहीं हम, अम, अगले साल एसएससी क्वालिफाई कर लेंगे, लेकिन सीपीओ हमारे बस की बात नहीं है। क्यों? क्योंकि वहां पे ना भागना, दौड़ना, लंबी कूद, ऊंची कूद होती है। ऐसे ही इस पेपर की सबसे खासियत जो है ना, जिन बच्चों को ये आता है तो बच्चे वो आप बहुत स्पेशल हो, प्रिविलेज्ड हो, ये आपको ना जरूर देना चाहिए। अगर तुम्हें शॉर्ट हैंड आता है, अभिनव अटल तो तुमने बताया भी नहीं कभी और कभी इस पेपर को तुमने जिक्र भी नहीं करा। बहुत ही अच्छा पेपर है भाई, मैं तो नहीं दे सकती थी क्योंकि यहाँ पे शॉर्ट हैंड में ही बच्चे जो होते हैं ना उनको लगता है अलग से क्या सीखें, है कि नहीं? ये एक माइंड में आता है कि नहीं आता है भाई? जो चीजें हम चलते चलते आ रहे हैं, इंग्लिश हो गया, हमारे जो चार सब्जेक्ट्स हैं, मैं उन्हीं की प्रिपरेशन जो है वो आगे करती जाऊं। वैकेंसी बहुत जल्दी आने वाली है टेक्निकल विशाल। ओके, दस मिनट का आपका डिक्टेशन जो है, अब ये ट्रायल के बाद में देखो, सबसे पहले ग्रुप बना डिक्टेशन के लिए, डिक्टेशन पे आपका सब, फिर क्या हुआ, ट्रायल डिक्टेशन हुआ। दो मिनट तीन मिनट वो डिपेंड करता है सेंटर पे, उन्होंने आपको सुना दिया और पूछ लिया, हाँ भाई यहाँ पे सुनाई दे रहा है ना, किसी को कुछ प्रॉब्लम तो नहीं है कि यहाँ पे कि आवाज बहुत ऊंची है, आवाज बहुत नीची है, है ना? हुआ था क्लियर अभी ना, बहुत अच्छा। फिर दस मिनट के डिक्टेशन आपको दिया जाता है, ये होता है आपका, इसमें आपको एक पेपर पे वो जो डिक्टेशन जो है दस मिनट में वो पूरा लिखना होगा, ठीक है। हाँ मैम, मैं ऐसा बोल रहा, इधर आपके क्लास में कोई मराठी वाला है क्या, ऐसा पूछा? ये तो मयूर मैं नहीं बता सकती, मुझे कोई आइडिया नहीं है। ओके अभिनव, इसमें आपके क्या इनपुट्स हैं आप मुझे बता सकते हैं। फिर इसके बाद में आपका होता है टाइपिंग। अब जो आपने लिखा है पेपर पे, आपको वो टाइप भी करना होता है। टाइपिंग होता है आपका क्या, अराउंड 55 मिनट्स का, 55 मिनट्स 60 मिनट्स, ये डिपेंड करता है कि हमारा यहाँ पे किसकी टाइपिंग कर रहे हो। तो ये पूरा प्रोसीजर आपका होता है। लोग इसमें यहाँ पे जो होता है ना, जो आपको टफ लग रहा है, इसमें आपका टाइम जो है वो मतलब आपको करना होता है, बहुत ध्यान से सुन के आपको लिखना होता है। ये वाला पार्ट जो होता है बच्चे आराम से निकाल ले जाते हैं अगर थोड़ी बहुत भी आपकी स्पीड है, ठीक है। तो SSC Stenographer जो है हमारा भाई एसएससी बॉडीज को कंडक्ट कराती है, राष्ट्रीय स्तर की परीक्षा होती है, ऑनलाइन होता है, सी और डी ग्रेड होता है, लिखित परीक्षा दो घंटे की होती है और ट्वेल्थ पास जो बच्चे हैं वो इसको दे सकते हैं। ओके, लेकिन स्टेनोग्राफी जो हमें आनी चाहिए। क्वेश्चन इसमें आते हैं जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग आपके 50, जनरल अवेयरनेस 50, इंग्लिश लैंग्वेज आपकी इसमें 100 क्वेश्चन आते हैं, इसीलिए इंग्लिश की बड़ी इंपॉर्टेंस होती है इस हमारे एग्जाम में। ओके, एंड यहाँ पे फिर जिस पार्ट की मैं आपसे बात कर रही थी वो ये है stenographer grade D, grade D, grade C, grade C, Hindi English. Okay, तो आपको देखो शॉर्ट हैंड अगर आप कर सकते हो, यहाँ पे शॉर्ट हैंड सीख सकते हो, तो यहाँ पर <coughs> टेक्निकल विशाल, बहुत सारी इंफॉर्मेशन मैं एक छोटे से वीडियो में नहीं दे सकती। आप, मैं इस पे कितनी वैकेंसी लास्ट ईयर थी, क्या कट ऑफ थी, इसका मैं अलग से आपको जितनी भी इंफॉर्मेशन है वो दे दूंगी, ठीक है। मैंने क्या सिलेबस है इस पे एक अलग मैंने वीडियो बनाया था, और आपके यहाँ पे क्वालिफिकेशंस वगैरह कितनी चाहिए इस पे मैंने एक अलग आपका जो था सेशन रखा था। ओके, तो समय अवधि 65, यहाँ पर आपकी जो 55 ये मिनट्स में है, घंटा तो खैर नहीं हो सकता, वो उतना तो आपको अंडरस्टूड ही है, ये हमारा मिनट्स है। तो मैं सिर्फ इतना बोलूंगी बच्चे, अगर आपने यहाँ पे शॉर्ट हैंड थोड़ा सीख सकते हो, इजीली आप सीख सकते हो ये राइटिंग को, तो यहाँ पर इस एग्जाम को जरूर देना। क्यों? क्योंकि देखो, एक तो हमारे यहाँ पर क्या मांगा गया है, हमारा यहाँ पर जो क्वालिफिकेशन हमसे मांगी गई है, सिंपल, कहाँ गई हमारी क्वालिफिकेशन, यहाँ पे किसी भी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से टेन प्लस टू बोर्ड होना चाहिए आपका। अगर आप शॉर्ट हैंड आपकी जो है ना यहाँ पर, तो भाई टेन प्लस टू आपका होना चाहिए, यानी कि अगर आप इंटरमीडिएट पास हो, अगर आप इंटरमीडिएट पास हो तो आप इस एग्जाम को दे सकते हो, है ना। इंटरमीडिएट पे आपका ये एग्जाम क्वालिफाई हो जाएगा। हाँ, स्टेनोग्राफी का कोई कोर्स क्या होता है? हाँ, स्टेनोग्राफी कोर्स होता है, बिना कोर्स के तो हम नहीं कर पाते हैं, ऐसे नहीं सीख सकते कि मैंने ऑनलाइन यहाँ पे सीख लिया, उसकी पर्टिकुलर आपकी जो होती है बहुत अच्छे से ट्रेनिंग होती है, ठीक है। अवॉइड कर दिया अभिनव अटल, छोड़ना नहीं था मेरे हिसाब से, तो नहीं छोड़ना था अभिनव अटल, तुम्हारे लिए तो परफेक्ट है, क्योंकि जिस हिसाब से तुम बोल रहे हो कि इंटरेस्ट है स्टेनोग्राफी में, उस वाले आपको पार्ट में इंग्लिश तुम्हारी अच्छी है। बच्चों के यहाँ पे क्या होता है कि चलो किसी किसी के होता है ना, ये डेडली कॉम्बिनेशन होते हैं कि स्टेनोग्राफी मेरी अच्छी है, मेरा शॉर्ट हैंड अच्छा है, उसके बाद में मेरे को इंग्लिश में भी इंटरेस्ट है, जितना मैं जानती हूँ तुम्हारा इंग्लिश में इंटरेस्ट है। तो अभी जब भी फॉर्म आएगा तो बच्चे आपको जरूर से भरना है ये पेपर, ठीक है। हम्म, चलिए, स्पीड आपकी बढ़ जाएगी, थोड़ा उस वाले पार्ट पे ध्यान दे देना। तो यहाँ पे भाई नॉर्मल बच्चे जो होते हैं ना, वो इसे छोड़ देते हैं कि भाई स्टेनोग्राफी का जो हमारा पेपर है हम क्यों करें, कैसे करें, होगा नहीं हमसे, ठीक है। सो आपका बैच जो है स्टेनोग्राफी का वो बहुत जल्दी आ रहा है <coughs> क्योंकि इसका एग्जाम फॉर्म भी हमारा बहुत जल्दी निकल रहा है, ठीक है। अब यहाँ पे एसएससी पे जाओगे, एसएससी पे जाके देखो बीच में आ रहा है SSC Stenographer, ठीक है। SSC Stenographer के लिए आपका यहाँ पे कंप्लीट फाउंडेशन बैच ऑलरेडी हमारा स्टार्ट हो चुका है। सो कंप्लीट फाउंडेशन बैच अगर आप लेते हो तो स्टेनोग्राफर का आपके लिए अभी बहुत अच्छा मौका है गाइस। फॉर्म हमारा बहुत जल्दी निकल रहा है, है ना, स्टेनोग्राफी का। तो अगर आपका यहाँ पर मैथ्स अच्छी नहीं है, आपका स्टेनोग्राफी सपना है, है ना, आपका यहाँ पर सिंपल एक छोटा सा एग्जाम क्वालिफाई करने की आप यहाँ पे काबिलियत रखते हो, तो बच्चे यहाँ पर ये Y double five nine code लगा के आपको ये बैच को परचेज कर लेना है। इसमें क्लासेस जो है हमारी स्टार्ट ऑलरेडी हो चुकी हैं, तो अभी हमें ज्यादा क्लासेस को मिस नहीं करना है, ठीक है। हमारा स्टेनोग्राफी जो है बहुत ही अच्छा पेपर है और इसमें सिंपल क्या करना है बच्चे, बस दो ही चीजें चाहिए कि आप इसमें स्टेनोग्राफी सीख सकते हो कि नहीं।
इंग्लिश में आपका इंटरेस्ट है कि नहीं। अगर ये दो चीजें आपके अंदर हैं, है ना, <coughs> तो आप इस पेपर को जरूर भरना। <coughs> आपका विद इन अ वीक आने के के एक बार मैं देख के बता देती हूँ। <coughs> सॉरी गाइस, यहाँ पर <coughs> अच्छा कोड आपको क्या यूज करना है, <coughs> सॉरी गाइस, यहाँ पे बीस आठ को ही आपका जो है डेट मैं मिस कर गई थी। <coughs> बीस आठ दो हजार बाईस को इसका एग्जाम जो है हमारा होने वाला, मतलब एग्जाम नहीं सॉरी नोटिफिकेशन आ जाएगा, ठीक है। स्टेनोग्राफी का जो नोटिफिकेशन है आपका बीस तारीख को आ जाएगा और बैच हमारा ऑलरेडी यहाँ पे स्टार्ट हो गया है। देखो बैचेस बाद में भी आएंगे, लेकिन कल करे सो आज कर, आज करे सो अब। सेवेंटी सेवन परसेंट डिस्काउंट ऑलरेडी आपका यहाँ पे है। Y double five nine code use करना है आपको, जिससे कि फाउंडेशन बैच में आप जो है एडमिशन ले सको। फाउंडेशन बैच में आपके <coughs> हाँ बाकी के जो आपके सब्जेक्ट्स हैं वो भी आपकी उनकी भी प्रिपरेशन साथ साथ में हो जाएगी। <coughs> ओके गाइस, चलिए हम्म यूट्यूब में फ्री क्लासेस स्टेनो के लिए, हाँ यूट्यूब में फ्री क्लासेस होंगी, लेकिन प्रैक्टिस होती है आपके, जैसे कि स्ट्रक्चर्ड वे में जो स्टडी होती है, तो यहाँ पर आप स्ट्रक्चर्ड वे में स्टडी कैसे कर सकते हो, आप बैच लेके कर सकते हो। ओके गाइस, तो चलिए I hope you enjoyed this class and if you enjoyed this class so guys please subscribe to our YouTube channel. Don't forget to hit the like button and guys share this video with your friends. Thank you guys. Bye bye. Have a nice day. <coughs>